अस्सलाम वालेकुम viewer, welcome to my back channel. आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे flu vaccine के बारे में कि flu vaccine में क्या है और flu vaccine के इस्तेमाल करना ज़रूरी है या नहीं, और अगर flu vaccine इस्तेमाल करेंगे तो कोई साइड इफ़ेक्ट तो नहीं। complete review जाने इसी वीडियो में। आजकल जो मौसम चल रहा है विंटर का मौसम है और बहुत ज़्यादा सर्दी है और सबके साथ एक कॉमन मसला चल रहा है, वो है फ्लू। फ्लू एक वायरल इन्फेक्शन है और जब सर्दियों का मौसम स्टार्ट हो जाते हैं तो ये वायरस फैलना शुरू हो जाता है और फ्लू एक वायरल डिजीज़ है। अगर किसी एक को नज़ला हो जाए और सब एक ही गिलास में पानी पीते हो तो सबको नज़ला ज़ुकाम हो सकता है। हर कोई कहते हैं कि मुझे कोई और बीमारी लग जाए ठीक है, लेकिन फ्लू ना हो। और फ्लू से कैसा बचा जाए और फ्लू से बचने के लिए आप कौन सी एहतियात कर सकते हैं। सबसे पहले बात करेंगे कि अगर आपको फ्लू हो तो क्या अलामात हो सकते हैं। आपको बहुत ज़्यादा रनी नोज़ हो सकता है और इसके अलावा सर दर्द हो सकता है और साथ में बुखार हो सकता है। ज़्यादातर ये अलामात हो जाते हैं और फ्लू को influenza virus भी कहते हैं। फ्लू से बचने के लिए हमारे पास वैक्सीन होते हैं। इस वैक्सीन को flu vaccine कहते हैं या influenza vaccine कहते हैं। ये वायरस ज़्यादातर बच्चों को मुतासरा करता है और flu vaccine साल में एक दफ़ा करना चाहिए। और फ्लू एक वायरस है जो हर साल आता है और ख़ास करके सर्दियों के मौसम में। इस वैक्सीन का नाम इन्फ्लुवैक टेट्रा है और ये 0.5 सिरिंज में मौजूद होता है और ये एबर्ट कंपनी का है और बहुत सारी कंपनी बनाती है। और वैक्सीन लगाने के बाद इंशाअल्लाह आपको पूरा साल फ्लू नहीं होगा। और एक बात का ख़ास ख्याल रखें कि छः माह से छोटे बच्चों को इस्तेमाल नहीं करना चाहिए और सात माह से ऊपर के लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। इस वैक्सीन को आप आईएम यानी इंटरमस्कुलर लगा सकते हैं। और बड़े उम्र के लोगों में इम्यूनो सिस्टम मजबूत होता है, जिसकी वजह से बड़ों में फ्लू बच्चों के मुकाबले में कम होता है और बच्चों में फ्लू ज़्यादा होता है क्योंकि बच्चों में इम्यूनो सिस्टम कमज़ोर होता है, यानी क़ुव्वत मुदाफ़ियत कमज़ोर होता है। और प्रेगनेंसी में भी आप flu vaccine लगा सकते हैं क्योंकि बच्चा होने के बाद सात माह तक फ्लू नहीं होगा। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो अच्छी लगी होगी। लाइक कर देना, शेयर कर देना, अगर कोई सवाल हो तो कमेंट्स कर देना, अगर चैनल पे न्यू हो तो सब्सक्राइब कर देना।